आयुर्वेद समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोग हमारे चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तो हम आपको जो नुस्खे बताते हैं वो वैद्यों की राय के मुताविक होते हैं इसलिए आप लोग हमारे चैनल को आज और अभी सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तो कई लड़कियों के चेहरों पर ब्लेक हेड्स की समस्या होती है लेकिन ब्लेक हेड्स को हटाने के लिए किये गए उनके सारे जतन बेकार हो जाते हैं आप भले ही हैरान हों लिकन ये बाद सच है कि जनसंख्या के 70% लोग ब्लेक हेड्स की समस्या से ग्रस्त हैं इसलिए आप खुद को अकेले ना समझे आज हम आपको ब्लेक हेड्स की समस्या से राहत पाने का एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जोकि आपको ब्लेक हेड्स की समस्या से रहात दिलाने में मदद करेगा इसके लिए आपको इन दो सामग्रियों की जरूरत होगी हाला कि इससे पहले आपको ये जानने की जरूरत है कि ब्लेक हेड्स आखिर क्यों होते हैं ब्लेक हेट्स छोटे काले बप्स की तरह होते हैं जो कि आम तोर पर हमारे नाक के आजपास हो जाते हैं दरसल जब हमारी तवचा के पोर्स में गंदगी और वेक्टीरियाज भर जाते हैं तो तवचा को अक्सीजन ना मिलने के कारण ब्लेक हेट्स हो जाते हैं इस उपचार की मुख्य सामगरी तूथ पेस्ट है जैसा कि आप इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि इसमें मिंट होता है जो की एंटी इंफलमेंटरी गुन के साथ आता है ये पोर्स को खोल कर वेक्टिरियाज को खत्म करने में मदद करता है जो की ब्लेक हेड्स होने क एहम कारण होते हैं इस उपचार को अपनाने से पहले एक बार पैच टेस्ट जरूर कराएं दूसरी सामगरी है नमक नमक में होने वाला मिनरल हमारी तुचा के डेड स्किन को हटा तुचा को साफ कर देते हैं आईए अब हम आपको बताते हैं कि आप किस तरीके से इसका इस इसके लिए एक चमच टूथपेस्ट को एक बाउल में रख लें आप चाहें तो प्लेन वाइट टूथपेस्ट का इस्तिमाल कर सकती हैं इसके बाद इसमें एक चुटकी नमक डालें फिर इन सभी चीजों को मिला लें इस मिक्षर को अपनी तवचा पर इस्तिमाल करने से 10 पहले ही आप स्ट्रीम ले लें ये ब्लेक हेड़़्स को सौक कर देगा इसके बाद अपनी नाख पर इसका एक गोट लगा ले इसे पांच मिनिट के लिए नाख पर ही लगे रहने दें इसके बाद हलकाँ सा पानी लेकर इसे सरकुलर मोशन में रब करें इसके बाद हेट्स चुटकियों में खत्म होते हैं दोस्तो आयुर्वेद समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है जिसमें बताये गए नुस्खे वैद्धियों की राय के मताविक होते हैं जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेयर कीजिए आयुर्वेद है हरूप का निदान